रंजिश थी, चुनावों में झगड़ा था, उनके खिलाफ इन्होंने कार्रवाई की। लोग पैसे बांट रहे थे, बीजेपी सरकार है, उनको पकड़ा तो उन्होंने उस कारण इनका ऊपर से दबाव डलवा के सीएम साहब से इनका ट्रांसफ़र कराया गया है। और इसी का जो ईमानदारी का नुकसान पूरे शहर को मिला है, जो काम कर रहे थे आज अच्छा एस एच ओ साहब थे हमारे यहाँ, और यहाँ नशे का चोरियों का बहुत लगाम लगाई थी। कोई भी थाने से जाने से पहले डरता था, पर इनके आने के बाद में उनको इतना विश्वास था भाई ये ईमानदारी से जो सच्चाई है उनके साथ देंगे। ये सारा राजनीतिक षड्यंत्र के चक्कर में ही तो ये चुनावों में पैसे बांटे जा रहे थे, Ellenabad में झगड़ा हुआ था और उनके खिलाफ कार्रवाई की और उन्होंने लोगों ने करवाया सारा काम ये।
स्वामी जी, हम सरपंच एसोसिएशन है, एमसी साहिबान है Ellenabad के, मैं आड़ती एसोसिएशन की तरफ से हूँ और भी बहुत सी संस्थाएँ हैं। तो संदीप कुमार जी हमारे पिछले छः सात महीनों से Ellenabad के थाना इंचार्ज थे, उनका कार्यकाल बहुत ही बढ़िया रहा। उसी के मुतल्लिक ही आज हम एसपी महोदया से निवेदन करने आए थे कि उनका ट्रांसफ़र कैंसिल करके उन्हें पुनः Ellenabad ही भेजा जाए, क्योंकि हम नहीं चाहते जी, मेरे हमने जो जजमेंट की है कि ये कोई रूटीन का ट्रांसफ़र नहीं है, ये पॉलिटिकल प्रेशर के हिसाब से इनका ट्रांसफ़र हो गया है। ठीक है, बहुत से एसएचओ आए और बहुत से चले गए। मेरे को नहीं लग रहा है कि कभी इतने लोग कि एसपी महोदया से मिलने के लिए सरसा आए होंगे कि हमारे ऑफिसर को वहीं रखा जाए। ये प्रॉब्लम सारी उन लोगों की है जो थानों के दलाल थे, जो पैसे की दलाली करते थे और कि उनका धंधा चौपट होने की वजह से ही इनका ट्रांसफ़र हो गया है। क्योंकि आज ऐसा माहौल बन गया था थाना का, कोई भी सिंपल आदमी, सीधा आम आदमी, पॉलिटिशियन, और मैंने एसपी महोदय साहब से भी यही बात की थी कि बड़ा आदमी, पॉलिटिशियन आदमी उसके थ्रू पहुंच कर लेता है, लेकिन ऐसा माहौल हो गया था थाना Ellenabad का कि आम आदमी, नागरिक, आम जो सिंपल आदमी है वो भी जाके अपनी शिकायत दर्ज करवा सकता था, अपने हक की लड़ाई आसानी से लड़ सकता था, उसको किसी बिचौलिए की, किसी पॉलिटिशियन की ज़रूरत नहीं थी। तो आप प्रेस के माध्यम से भी हमारा निवेदन है आपसे भी और अफसर, सीनियर अफसर साहिबान से भी, उन्हें पुनः Ellenabad ही स्थानांतरित किया जाए।
क्या कुछ कहना चाहोगे इस तबादले में?
बस बता दिया नहीं।
हम्म,
ये जी बढ़िया है आदमी है सच्चो Ellenabad है, कोई जाओ हर आदमी की सुनता है, कोई किसी बिचौलिए की जरूरत नहीं है, ना कोई पैसों के गोज की तरफ देखना पड़ता भी गोज में पैसे है या नहीं है, इसलिए आए थे भी हमारे को सचो संदीप ही चाहिए।
ठीक।
बस यही दरख्वास्त है कि जो हमारे एस एच ओ है संदीप कुमार जी, जो उनका पॉलिटिकल प्रेशर में जो तबादला हुआ उनको रोका जाए। शहर के लिए बहुत बढ़िया थे, क्राइम कंट्रोल के लिए हर तरह से पब्लिक डीलिंग, जो दलाल थे वो ख़त्म हो गए। तो मेरी तो सरकार से और एसपी साहब से ये रिक्वेस्ट है भी इनको दोबारा पद, पदभार ग्रहण करके उनको लगाया जाए।
जी।
एस एच ओ साहब बहुत बढ़िया आदमी थे, तो हम तो एमसी लोग यही चाहते हैं कि इनका ट्रांसफ़र Ellenabad में वापस किया जाए।
सात महीने ईमानदार के थाने में आज तक कोई पैसे का लेन देन नहीं है और आज तक पहले मोटरसाइकिल रोज चोरी होते थे।
वजह है इस तरह ईमानदार अफसर
सात महीने में कोई एक आधा मोटरसाइकिल मानो कोई चोरी हुआ हाँ और उसके बाद कोई मोटरसाइकिल चोरी नहीं हुआ आज तक जी।
किन कारणों को लेकर जो है तबादला किया गया क्या
ये राजनीतिक है जी, पता ही है सभी को, राजनीति के कारण हुआ है जी। ठीक है पापा जी महाराज।
एस एच ओ साहब संदीप जी हमारे थाने के अंदर सात महीने से करीबन लगातार सेवा दे रहे हैं और इन्होंने जो कार्य किया है Ellenabad के शहर के और आसपास के गांवों के अंदर, जो नशा का है और का है, कोई भी मतलब क्राइम होता है तो उसके अंदर इन्होंने पूरा अंकुश लगाया है। और मैं तो ये कहता हूँ भी कोई भी अधिकारी पास जाता था पहले डरता था और इनके पास थाने में जाते हुए किसी को शंका नहीं थी, जो जेन्युइन बात होती थी वो काम करते थे और इनका राजनीतिक प्रेशर के दबाव के कारण ये इनका ट्रांसफ़र किया गया है। और मैं ये एसपी साहब से गुजारिश करता हूँ कि मतलब इसको मतलब ऐसे कि ट्रांसफ़र रोका जाए।
नमस्कार, आप E Samachar देख रहे हैं। मैं इस वक्त सिरसा पुलिस अधीक्षक कार्यालय के सामने हूं और यहां Ellenabad के गणमान्य लोग और नगर पालिका से पार्षद आरती एसोसिएशन से और सरपंच एसोसिएशन से जो है काफ़ी लोग यहाँ पर एसपी साहब से मिलने आए। उन्होंने एक जो है निवेदन एसपी से किया कि जो Ellenabad थाना में एसएचओ संदीप कुमार है उनका तबादला जो है वो रद्द किया जाए। वजह उन्होंने बताई कि पिछले सात महीने में पूरी तरह से कानून व्यवस्था संभालने में संदीप कुमार ने अपना कौशल दिखाया है और इसके अलावा काफ़ी हद तक क्राइम, नशे जैसे जो अपराध है वो उसमें गिरावट आई है और बहुत हद तक जो है चोरियां भी रुकी है। जो छुटपुट घटनाएं हुई है उसमें भी जो है पीड़ित को तुरंत से जो है वो न्याय मिला है। और आज तक के इतिहास में Ellenabad में ऐसा पहली बार हुआ है कि आम नागरिक की जो सुनवाई है वो बिना किसी राजनीतिक अप्रोच या बिना किसी पैसे के वहाँ पर आम नागरिक की सुनवाई होती थी। और उन्होंने एक आरोप ये भी लगाया है कि उनका जो तबादला है वो राजनीतिक दवेश के चलते किया गया है और इस तरह से ईमानदार अफसर का Ellenabad से जो है तबादला करवाना राजनीतिक दवेश के चलते ये एक तरह से पूरे क्षेत्र के पब्लिक जो पब्लिक की जो भावनाएं हैं, लोगों के, आम लोगों की जो भावनाएं हैं, उनके खिलाफ जाने का काम जो है उन राजनीतिक लोगों ने किया है, जिन्होंने ही उनका तबादला यहाँ से करवाया है। और लोगों ने आरोप लगाए हैं कि राजनीतिक द्वेष के चलते संदीप कुमार का तबादला करवाया है। इसके लेकर आज जो है वो एसपी महोदय से यहाँ पर मिले हैं, जिसको लेकर एसपी महोदय ने आश्वासन दिया है कि जो नया एसएचओ आएगा वो भी उसी लेवल पर काम करेगा। अगर आपको शिकायत आती है तो आप दोबारा से मिल सकते हैं, ये उन्होंने आश्वासन दिया। उन्होंने ये भी कहा है कि आप पंद्रह से बीस दिन नए जो अफसर आएंगे उनको भी आप आजमा कर देखना। अगर वो उन्होंने एक तरह से संदीप कुमार को पूरे हरियाणा पुलिस का हीरो बताया। उन्होंने कहा कि वो एक तरह से शेर है, बब्बर शेर है, हीरो है और उसकी हमें सिरसा सदर में भी जरूरत है, ये उन्होंने आश्वासन दिया। जो नया एसएचओ आएगा वो भी उसी तरह से काम करेगा, ये उन्होंने आश्वासन दिया है।